तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज़ चल रहा है और जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि आज के इस एपिसोड में भी हम लोग टोटल 20 क्वेश्चन करने वाले हैं। 20 में 20 क्वेश्चन सही करने के लिए आप लोग भी रेडी हो जाइए, बिल्कुल तैयार हो जाइए और फिर लास्ट में 20 में आप कितना सही कर पा रहे हैं, इनफैक्ट आपको 20 में 20 टारगेट लेकर चलना ही है, जितना सही कर पाए लास्ट में कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम नया क्वेश्चन। और आप लोग चलिए स्टार्ट करने से पहले वीडियो को फटाफट लाइक कर दें, चैनल पर नए नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड अगर आप लोग पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं देन वीडियो को शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके और आज की इस वीडियो को स्टेटस पे ज़रूर लगा दें जितना ज़्यादा हो सके। Class 10th और 12th के विद्यार्थियों को आप लोग Urdu grammar की इस ऑब्जेक्टिव सीरीज़ में जोड़ दें, क्योंकि ये Class 10th और 12th दोनों क्लास के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज़ यानी कि एपिसोड चल रहा है। जितना भी एपिसोड, अभी ये कितना एपिसोड है, episode 7 है, ठीक है, सातवां एपिसोड चल रहा है। आप लोग जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करके जितना स्टूडेंट हैं सभी को जोड़ दें आप लोग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21, क्योंकि ऑलरेडी episode 6 में हम लोग 20 क्वेश्चन किए थे, तो क्वेश्चन नंबर 21 से स्टार्ट हो रहा है सवाल। सवाल क्या है कि उर्दू ज़बान में मुरक्कब हुरूफ़ की तादाद कितनी है, यानी कि उर्दू ज़बान में हुरूफ़ मुरक्कब की तादाद पूछा जा रहा है कि हुरूफ़ मुरक्कब की तादाद यानी कि संख्या कितनी है। ऑप्शन ए में है 10, बी में है 15, सी में है 20 और डी में है 25। हुरूफ़ मुरक्कब किसे कहते हैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। अगर आप लोगों ने Urdu grammar के सभी टॉपिक को नहीं पढ़ा है देन प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, हुरूफ़ मुरक्कब किसे कहते हैं, वह हुरूफ़ जो दो हर्फ से मिलकर बना हो, यानी कि दो लेटर से मिलकर बना हो, जैसे कि बे प्लस हे मिलकर क्या बनता है, भे, ठीक है, पे प्लस हे मिलकर फे, ठीक है। तो ये दो हुरूफ से मिलकर बना हुआ जो है ना हर्फ है, यानी कि ये जो हुरूफ है ये दो हर्फ से, दो लेटर से मिलकर बना हुआ है। इस तरह के हुरूफ को क्या कहेंगे, हुरूफ मुरक्कब कहेंगे, ठीक है। तो हुरूफ मुरक्कब की जो तादाद है यानी कि संख्या वो है 15। बे ए में है मिला के भे, पे में है मिला के फे, ते में है मिला के थे, टे में है मिला के ठे, इस तरह कर करके टोटल जो है ना 15 हुरूफ है हुरूफ मुरक्कब की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 22 नंबर सवाल है कि बनावट के एतबार से इस्म की कितनी किस्में हैं। ऑप्शन ए में है 2, बी में है 4, सी में है 3 और डी में है 6। ये तो मैं आप लोगों को बहुत बार, हज़ारों बार बता चुकी हूँ, कितना बार ये आप लोगों को टाइप को भी पढ़ाया गया है कि इस्म की बनावट के एतबार से, बनावट या फिर इश्तिकाक के लिहाज से इस्म यानी कि नाउन, संज्ञा की जो टाइप होती है इनकी किस्में, वो 3 किस्में होती हैं। Option number C is the correct answer. इसमें जामिद, मसदर और मुश्तक, ये 3 जो है ना टाइप होते हैं और हर एक एक टाइप को एकदम डीपली पढ़ाया गया है, क्योंकि ये जो इस्म टॉपिक है ये इम्पॉर्टेंट है, चाहे Class 10th की बात क्यों ना हो या फिर Class 12 की बात क्यों ना हो। इस्म ऐसा हो ही नहीं सकता है कि क्वेश्चन ना पूछे, और सबसे ज़्यादा इसमें से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कि दर्ज ज़ैल में लाका की पहचान करें, बता दीजिए इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए में है बेवकूफ़, बी में है बदमिजाज, सी में है पागल खाना और डी में है कमअकल। आप डायरेक्ट देख सकते हैं लाका किसे कहते हैं, जो लास्ट में जुड़े, ला से लाका, ला से लास्ट। साबका किसे कहते हैं, जो शुरू में जुड़े, स से साबका, स से शुरू। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए बेवकूफ़ ऑप्शन नंबर ए पर ध्यान दीजिए, ये तो होगा नहीं क्योंकि ये एक साबका वाला लफ्ज़ है। बी भी नहीं होगा, बदमिजाज ये भी नहीं होगा क्योंकि ये भी साबका वाला लफ्ज़ है। डी भी नहीं होगा, कम अकल, क्योंकि अकल के शुरू में लगा है कम, ये भी साबका वाला लफ्ज़ है। Option number C is the correct answer. पागल के लास्ट में जुड़ा है खाना, यानी कि ये लाहका वाला लफ्ज़ है, तो option number C is the correct answer. Question number twenty four कि फूले ना समाना का क्या मतलब है। फूले ना समाना का क्या मतलब है। ऑप्शन ए में है बहुत खुश होना, बी में है फूल खरीदना, सी में फूल जैसी चीज़ और डी में है फूल पिरोना। तो फूले न समाना का मतलब तो आप लोग बहुत ही आसान है बता सकते हैं, फूले नहीं समा रही है वो, यानी कि बहुत खुश है। ठीक है, तो option number A is the correct answer, बहुत खुश होना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की मुहम्मल लफ्ज़ है। ऑप्शन ए में है जिसका मानी हो, बी में है जिसका मानी नहीं हो, सी में है जिसका मानी आसान हो और डी में है जिसका मानी मुश्किल हो। लफ्ज़ मौजू और लफ्ज़ मुहम्मल दोनों टाइप बताया गया था आप लोगों को। लफ्ज़ की दो किस्में, पहला है लफ्ज़ मौजू, लफ्ज़ मौजू उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिसका कुछ ना कुछ मीनिंग हो, और लफ्ज़ मौजू लफ्ज़ मुहम्मल उसे कहते हैं जिसका कोई मानी ना हो। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है जिसका मानी ना हो, उसे क्या कहते हैं, लफ्ज़ मुहम्मल कहते हैं। ठीक है, option number B is the correct answer. Question number twenty six है कि दर्ज ज़ैल में काम का मुतरादिफ क्या होगा। ऑप्शन ए में है काश, बी में है काज, सी में है आज और डी में है काल। तो काम का मुतरादिफ यानी कि पर्यायवाची शब्द आपको बताना है, सिनोनिम वर्ड। तो काम बोलिए फिर काज बोलिए, बात एक ही है, दोनों का अर्थ एक ही है, यानी कि ये एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द है, मुतरादिफ लफ्ज़ कहलाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की किसी काम के करने का असर जिस पर पड़ेगा उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन ए में है फेल, बी में है फाइल, सी में है मफूल और डी में है सिफत। क्या होना चाहिए? तो बहुत आसान एकदम हलवा क्वेश्चन आप लोगों को लग रहा होगा क्योंकि सारा का सारा टॉपिक Urdu grammar पूरा का पूरा पढ़ाया जा चुका है, आप आसानी से बता सकते हैं। किसी काम की करने का असर जिस पर पड़ता है उसे हम लोग कहते हैं मफूल, यानी कि option number C is the correct answer. हालांकि फ़ाइल कहते हैं काम करने वाले इंसान को, फेल कहते हैं काम करने को, यानी कि क्रिया को ही क्या कहते हैं, फेल कहते हैं, और काम का जिस पर असर पड़े उसे हम लोग कहते हैं मफूल। तो सत्ताईस का ऑप्शन नंबर सी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में इस्म नकरा की निशानदेही कीजिए। इस्म नकरा कहते हैं कॉमन नाम, यानी कि आम नाम को जिससे पूरी जाति का बोध हो। ऑप्शन ए नदी में गंगा नदी की बात की गई है, ये एक स्पेशल नाम है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। बी भी नहीं होगा क्योंकि शहर में पटना शहर की बात की गई है, ये एक ख़ास नाम है।
किताब में कुरान शरीफ की बात की जा रही है तो ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, क्योंकि एक आम नाम हमें बताना है जो कि ऑप्शन नंबर सी में है नदी। नदी से पूरी जाति का बोध हो रहा है, नदी की मतलब नदी में सभी तरह की नदी आ सकती हैं, गंगा नदी, यमुना नदी, ठीक है। तो नदी क्या है, एक आम नाम है जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, दर्ज ज़ैल में मुअन्नस की पहचान करें। ऑप्शन ए में है मजाज, बी में है इजाज़त, सी में है पत्थर और डी में है आंसू। तो मिजाज कैसा है, हम लोग पूछते हैं ना आपका मिजाज कैसा है, ठीक है, कैसी है नहीं कैसा है, तो ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं क्योंकि एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। पत्थर गिरा, गिरी नहीं पत्थर गिरा, तो ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा क्योंकि एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग यानी कि मुअन्नस लफ्ज़ नहीं है, ठीक है। डी भी नहीं होगा, आंसू बह रहा है, आंसू बह रही नहीं, आंसू बह रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। आपको हमसे इजाज़त लेनी चाहिए, लेनी चाहिए, लेना चाहिए नहीं, तो इजाज़त जो ये लफ्ज़ है ये है मुअन्नस लफ्ज़ यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़, ठीक है। तीस नंबर सवाल है कि वह लफ्ज़ जिसका इस्तेमाल इस्म के बदले या उसके जगह पर किया जाए उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन ए में है फ़ेल, बी में है सिफ़त, सी में है हर्फ और डी में है ज़मीर। तो वह लफ्ज़ जिसका इस्तेमाल इस्म के बदले में यानी कि नाउन के बदले में किया जाए, नाम के बदले में किया जाए, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं ज़मीर। Option number D is the correct answer. इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, प्रोनाउन कहेंगे और हिंदी में कहेंगे सर्वनाम, ठीक है। तीस क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखिए यहाँ से हमारे हाथों द्वारा लिखा गया क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कि दर्ज ज़ैल में मुहम्मल लफ्ज़ की निशानदेही कीजिए। ऑप्शन ए में है कमल कलम, बी में है वलम, सी में है रोटी और डी में है काम। लफ्ज़ मुहम्मल किसे कहते हैं, जिसका कोई मानी ना हो। तो कलम का तो मानी है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। रोटी का तो मानी है, सी भी नहीं होगा। डी में काम है, डी काम का भी मानी है, डी भी नहीं होगा, यानी कि option number B is the correct answer, वलम। कलम वलम बोलते हैं ना, तो कलम का तो मानी है, वलम का कोई मानी नहीं है, तो जिसका कोई मानी ना हो उसी को तो कहते हैं हम लोग लफ्ज़ मोहमल। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कि हम लोग आए थे, इस जुमले में कौन सा सेगा है। ये बहुत आसान क्वेश्चन है। ऑप्शन ए में है वाहिद मुतकल्लिम, बी में है वाहिद हाजिर, सी में है जमा मुतकल्लिम और डी में है वाहिद गायब, ठीक है ना। सेगा टॉपिक का नाम ही है, अगर आप लोगों ने ये टॉपिक नहीं पढ़ा है तो सर्च भी कर सकते हैं, सेगा by Muskaan ma'am, M U S K double A ज़रूर दीजिएगा, सेगा बाई Muskaan Mam. वहाँ पर आप लोग को डीपली बताई हूँ कि वाहिद मुतकल्लिम, वाहिद हाजिर, जमा हाजिर, जमा मुतकल्लिम, वाहिद गायब, जमा गायब वगैरह क्या होता है, ठीक है। तो हम लोग आए थे, यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले तो ये मुतकल्लिम है, फर्स्ट पर्सन, और ये सिंगुलर नहीं है, प्लूरल है, यानी कि वाहिद नहीं है, जमा की बात की जा रही है, यानी कि जमा है और प्लस मुतकल्लिम है, तो जमा मुतकल्लिम, option number C is the correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कि दर्ज ज़ैल में हाय मलफूज़ी की पहचान कीजिए। ऑप्शन ए में है बंदा, बी में है गुस्सा, सी में गुनाह और डी में है गंदा। तो देखिए हाय मलफूज़ी किसे कहते हैं, जिस हे को, जिस हे को पूरा का पूरा पढ़ा जाए। अब देखिए यहाँ पर बंदा में हे को नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। गुस्सा में हम लोग हे को नहीं पढ़ रहे हैं, हे साइलेंट है, तो ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। गंदा में हम लोग हे को नहीं पढ़ रहे हैं, हे साइलेंट है, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। लेकिन गुनाह जब हम लोग पढ़ रहे हैं तो लास्ट में ये जो हे है इसको हम पूरा का पूरा पढ़ रहे हैं, गुनाह, तो option number C is the correct answer. यही कहलाएगा हाय मलफूजी। ठीक है, जिस हाय जिस हे को पूरा का पूरा पढ़ा जाए उसे कहते हैं हम लोग हाय मलफूजी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कि अकरम ने ख़त लिखा, इस जुमले में अकरम क्या है? तो ऑब्वियस वाली बात है कि अकरम क्या कहलाएगा, अकरम फ़ाइल कहलाएगा, क्योंकि ये काम को कर रहा है, ख़त लिखने का काम कौन किया, अकरम किया। जो काम करे उसे कहते हैं हम लोग फ़ाइल। तो ऑप्शन नंबर बी फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट है, is the correct answer. Question number thirty five कि दर्ज ज़ैल में इस्म आला की पहचान करें। ऑप्शन ए में है बाग, बी में है खूबसूरत, सी में है लड़का और डी में है आरी। इस्म आला किसे कहते हैं? जिस इस्म जिस नाम से हमें किसी औज़ार या फिर हथियार का पता चले उसे कहते हैं हम लोग इस्म आला। अब देखिए ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं बाग, बी में है खूबसूरत, इसे कोई औज़ार या फिर हथियार का हमें पता नहीं चल रहा है। सी में है लड़का, ये भी नहीं होगा। आरी, हाँ इससे औज़ार का पता चल रहा है कि आरी क्या है, एक तरह से औज़ार है। ठीक है, औज़ार में आरी आ जाएगा, ठीक है, हथौड़ी आ जाएगा, कैंची भी आ सकता है। औज़ार फिर या फिर हथियार का नाम लाठी, भाला, ठीक है, छुरी या फिर बंदूक, ये सारी चीज़ें जो औज़ार या फिर हथियार का नाम ज़ाहिर करे उसे हम लोग कहते हैं इस्म आला। तो option number D is the correct answer. Question number thirty six है कि शर्म का मुतरादिफ क्या होगा, यानी कि पर्यायवाची एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़ कौन है। ऑप्शन ए में है हया, बी में है वफा, सी में इज़्ज़त और डी में बेशर्म। तो ऑब्वियसली बात है option number A is the correct answer. शर्म बोलिए फिर हया बोलिए, बात एक ही है, दोनों का मीनिंग एक ही है, यानी कि एक दूसरे के मुतरादिफ लफ्ज़ हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि दर्ज ज़ैल में वाव मजहूल की निशानदही करें। ऑप्शन ए में है ख्वाब, ख्वाब तो लिखा गया लेकिन ख्वाब पढ़ा जाएगा। ऑप्शन ए में है ख्वाब, बी में है मोर, सी में है दरख्वास्त और डी में है हूर। तो वाव मजहूल उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको खींच करना पढ़ा जाए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन ए में है ख्वाब, इसमें तो डायरेक्ट वाव तो वाय वाव को तो हम लोग पढ़ ही नहीं रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। डी की बात करें हूर, तो इसमें हम लोग हूर यानी कि वाव को खींच कर पढ़ रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। और दरख्वास्त में दरख्वास्त में वाव जो है ना ये पूरा का पूरा साइलेंट है, तो ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, यानी कि option number B is the correct answer. मोर, हम लोग डायरेक्ट बोल दे रहे हैं मोर, इसमें वाव को खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है। ठीक है, तो option number B is the correct answer. हालांकि ये सारा टॉपिक वाव की किस्में है यानी कि हे की किस्में, अलिफ की किस्में, ये हर एक चीज़ आप लोगों को पढ़ाया गया है हुरूफ की किस्मों में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि दर्ज ज़ैल में फ़ेल की निशानदही करें। ऑप्शन में है पटना, बी में है तक, सी में आएगा और डी में है अहमद।
तो पटना तो होगा नहीं क्योंकि ये एक इस्म है, नाम है, और बी तक ये तो क्या कहलाएगा, हर्फ कहलाएगा, प्रीपोजिशन। अहमद ये भी एक नाम है यानी कि इस्म है। आएगा ये कहलाएगा फ़ेल, क्योंकि आना क्या है, एक काम है, क्रिया है। क्रिया को उर्दू में क्या कहते हैं, फ़ेल कहते हैं। Option number C is the correct answer. Thirty nine number question है कि दर्ज ज़ैल में इसमें तादाद की निशानदेही कीजिए। ऑप्शन ए में है बाग, बी में बागीचा, सी में है बद और डी में पचास। इसमें तादाद किसे कहते हैं, जिससे संख्या ज़ाहिर हो, ठीक है। तो बाग से संख्या, कोई नंबर का तो ज़ाहिर नहीं हो रहा है, बागीचा भी नहीं होगा, बद भी नहीं होगा, पचास से नंबर का हमें पता चल रहा है, तो option number D is the correct answer, ठीक है। अगला सवाल देखिए चालीस, जो कि लास्ट सवाल है और इसका जवाब आप लोग आसानी से बता भी सकते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि ज़माना की कितनी किस्में यानी कि टेंस, काल के कितने टाइप है। ऑप्शन ए में है दो, बी में है तीन, सी में है चार, सी में है पाँच और डी में है सात। तो जैसा कि इंग्लिश में आप लोग पढ़े होंगे टेंस के तीन टाइप, हिंदी में पढ़े होंगे काल के तीन टाइप, ठीक है। इंग्लिश में प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, हिंदी में भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। उसी तरीके से उर्दू में ज़माना के भी तीन टाइप होते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल। तो option number B is the correct answer. माजी पास्ट टेंस को कहते हैं, हाल प्रेजेंट टेंस को कहते हैं और मुस्तकबिल फ्यूचर टेंस को कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चालीस क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, चालीस क्वेश्चन तक, और आज के इस एपिसोड में बीस क्वेश्चन किए। अब आप लोग बता दीजिए कि बीस क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन आप लोग सही कर पाए हैं, और जो कुछ भी आज के इस वीडियो में आप लोगों को समझाया गया है समझ में आया और ये क्वेश्चन करने में मज़ा आया है, देन वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर ये भी बता दें और वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और देन वीडियो को शेयर भी कर देना है ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। अब हम लोग इसके नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे नेक्स्ट Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ। बस आप लोगों को एक काम करना है कि वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है, स्टेटस पे लगा दें, ठीक है, ताकि सभी लोग जो है ना इस Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के सीरीज़ में जुड़ सके ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। आप लोगों को बस इतना ही काम करना है, क्योंकि शेयर करने में, सब्सक्राइब और लाइक करने में तो ऑफ कोर्स कोई पैसा नहीं लगता है, कोई कीमत नहीं लगती है। आप फ्री में शेयर करें, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना आप सभी लोगों को ये सारी जो है ना कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है, तो एटलीस्ट इतना तो आप कर सकते हैं, आपका फ़र्ज़ बनता है, ठीक है। देन शेयर करें, ठीक है, और वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए नए आए सब्सक्राइब करें। चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।